दोस्तों अगर आप भी करते हैं प्रिंटर का यूज़ और बहुत ज़्यादा वर्क करते हैं तो हमें कभी-कभी ना बहुत ज़्यादा इरिटेशन होने लगती है, यानी कि गुस्सा आने लगता है, जैसे कि बार-बार हमें केबल लगानी पड़ती है प्रिंटर की। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखेंगे कैसे आप अपने प्रिंटर को अपने लैपटॉप कंप्यूटर से इजीली wireless तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं, यानी कि बिना किसी वायर के, और आसानी से आप प्रिंट दे सकते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आप समझ पाएंगे। हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम नवीन है और आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Humsafar Tech में। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना ताकि आपको हमारी तरफ से ऐसे इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो का अपडेट मिले सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों चलते हैं आगे और आपको बताते हैं कैसे आपको अपने लैपटॉप से, अपने कंप्यूटर से अपने प्रिंटर को डायरेक्टली wireless तरीके से कनेक्ट करना है। तो दोस्तों अपने प्रिंटर को अपने लैपटॉप या कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए, वो भी बिना किसी वायर के wireless तरीके से आपको कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले अपने लैपटॉप कंप्यूटर पर आना है और आपको यहाँ पर जो नीचे आपको स्टार्ट का मेनू दिखता है और वहाँ पर आपको चाहे तो आप सर्च कर सकते हैं, चाहे तो आप यहाँ पर सबसे पहले अगर आप विंडो सेवन यूज़ कर रहे हैं या विंडो टेन, विंडो एट, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपको सिंपली यहाँ पर जो है कंट्रोल पैनल लिखना है या फिर आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं और आपको यहाँ पर कंट्रोल पैनल पर जाना होगा। और जैसे दोस्तों यहाँ पर क्लिक करेंगे ये वाला बहुत सारे ऑप्शंस आपके सामने खुलकर आ जाएंगे। और बहुत दोस्तों को ये कन्फ्यूज़न रहती है कि ये मेरे पास कुछ अलग ऑप्शंस खुल रहे हैं, तो हो सकता है यहाँ से आपका जो कैटेगरी है या फिर यहाँ से लार्ज आइकन्स में इस तरीके से आपको दिख रहे होंगे, तो आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। और अगर ऐसा है तो आप यहाँ पर इसको कैटेगराइज कर लेंगे। और उसके बाद दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर देखिएगा बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो ऐसे में आपको समझ में नहीं आएगा। तो चलिए मैं यहाँ से इसको चेंज करके यहाँ पे लार्ज आइकन्स कर लेता हूँ। और यहाँ पर जैसे हम आए उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सबसे पहले डिवाइस एंड प्रिंटर्स, तो आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। और जैसे दोस्तों यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने यहाँ पर जितने भी प्रिंटर आप अटैच कर रखे होंगे आपके सामने आ जाएंगे। फिलहाल हमारा एचपी का प्रिंटर अटैच है, तो यहाँ पर देखिएगा यहाँ पर अटैच आ रहा है, लेकिन फिलहाल ये वायर से ही काम करता है। wireless को जोड़ने के लिए आपको राइट क्लिक करना होगा इसके ऊपर। और यहाँ पर देखिएगा सबसे पहले यहाँ पर आ रहा है प्रिंटर प्रॉपर्टीज़, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिएगा यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आएगा शेयरिंग का, बस आपको शेयरिंग पर क्लिक करना होगा। और उसके बाद आप यहाँ पर देखिएगा शेयर this printer, तो आपको यहाँ पर टिक मार्क करना होगा और ऑटोमेटिकली यहाँ पर जिसका नाम आ जाएगा शेयर नेम ऑटोमेटिकली ले लेगा। और यहाँ पर जैसे आएगा दोस्तों उसके बाद यहाँ पर आप नीचे देखेंगे कि यहाँ पर आपको सबसे पहले देखिए यहाँ पर सारे के सारे सेटिंग्स ऐसे होने चाहिए और नीचे से इसको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद आप इसको ओके कर लेंगे। अब दोस्तों जैसे आप इसको ओके करेंगे उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे कि नीचे देखिएगा यहाँ पर दो लोग बने होंगे इस तरीके से और ग्रीन टिक आ जाएगा। तो यहाँ पर it means इसका मतलब होता है कि wireless तरीके से हमारा प्रिंटर जो है सक्सेसफुली अटैच हो चुका है।
अब दोस्तों इस तरीके से आप इजीली जो है अटैच कर सकते हैं। और साथ ही साथ में देखिए मैं यहाँ पर आपको प्रिंटर एक प्रिंट निकाल के दिखा देता हूँ। अब देखिएगा कोई सी भी हम एक फ़ाइल को रैंडमली उठा लेते हैं, एक बिल को, और इसको हम कंट्रोल पी कर लेते हैं। और जैसे हम यहाँ पर कंट्रोल पी करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों आप यहाँ, यहाँ पर हम इसको चेंज कर लेते हैं, जो नाम हमने वहाँ पर देखा था यहाँ पर one two six N W, तो हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और प्रिंट कर लेते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप आसानी से अपने प्रिंटर को जो है wireless तरीके से अटैच कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपको प्रॉब्लम आती है, आपका प्रिंटर अटैच नहीं है, तो आपको कैसे उसको अटैच करना है फर्स्ट टाइम अगर आपने अभी तक अपना प्रिंटर को अटैच नहीं किया है, या फिर आपके डिवाइस एंड प्रिंटर में अगर आपका शो नहीं करता है, तो आप जो है वहाँ पर एक काम करेंगे। इसके लिए हमने ऑलरेडी एक सेपरेट वीडियो बनाया है कि कैसे आप अपने प्रिंटर को पहली बार में इंस्टॉल कर सकते हैं अगर आपका इंस्टॉल नहीं है तो। अगर आपको वीडियो देखनी है, आप, आपको ऊपर आई बटन पर उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, तभी आप अपने प्रिंटर को अच्छे से अटैच कर पाएंगे। I hope दोस्तों आप अपने प्रिंटर को अपने लैपटॉप कंप्यूटर से wireless तरीके से कनेक्ट करना सीख गए होंगे। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो, वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों को इस वीडियो को शेयर करें। और दोस्तों अगर आपका कोई सवाल है, क्वेश्चन है या आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। इसके अलावा दोस्तों आप मुझे Facebook, Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी मिलते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और नए वीडियो के साथ में। तब तक आप लोग खुश रहो, मस्त रहो और स्वस्थ रहो। सो thank you, bye bye दोस्तों।